Friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एशियन चैंपियन लीग के मैच के बारे में। तो इस वीडियो में आपको दोनों टीम अलग देखने को मिलेंगी, तो वीडियो कंप्लीट देखना क्योंकि इनका प्रॉपर हम आपके लिए स्टेट्स लाए हैं और कुछ ऐसे प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका ड्रीम इलेवन पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हें आप कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन भी बना सकते हो वीडियो कंप्लीट देखने के बाद। अगर आप वीडियो कंप्लीट नहीं देखेंगे तो इस मैच का जो प्रेडिक्शन है वो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। अगर आप फिर फुटबॉल फॉलो नहीं भी करते तो होप्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए फिर भी, क्यों? क्योंकि आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा। अब बात करते हैं सीधे मैच का प्रीव्यू के बारे में। तो गाइस मैच खेला जाएगा Johor Darul Ta'zim के बीच में और नागोया के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो इस वीडियो में इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में फुल डीपली एनालाइज करेंगे और इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में एनालाइज करते करते और ऐसे बताएंगे कि इस टीम में कौन से प्लेयर आपको लेना चाहिए और कौन से प्लेयर को नहीं लेना चाहिए और कौन सी टीम इस मैच में एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम इन दोनों टीमों में से एक वीक टीम रहेगी। तो बड़ा सवाल ये है कि दोनों टीमें हैं अपने अपनी लीग की टॉप ऑफ the table की टीम है। तो यहाँ से तो इन चीज़ों को कहना मतलब थोड़ा सा अजीब है कि यहाँ से कौन सी टीम फेवरेट है। अगर देखा जाए तो ओवरऑल यहाँ से नागोया जो ग्रम्पस टीम है, जापान लीग की टीम है और जापान लीग आप जानते हो अटैकिंग वाइज और डिफेंसिव वाइज कितना बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। और जो Johor Darul Ta'zim है ये टीम मलेशिया की टीम है और मलेशिया में आप मान सकते हो अच्छा फुटबॉल होता है, लेकिन जापान का कंपेयर में यहाँ से Johor Darul Ta'zim एक मान सकते हो कि हल्की टीम है। तो इसलिए इस मैच में जो फेवरेट टीम रहेगी वो नागोया ग्रम्पस है। लेकिन गाइस बात करेंगे इन दोनों टीमों के जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं, और फिर बात करेंगे इन दोनों टीमों के जो अपने अपने लीग की जो पॉइंट्स टेबल है उसका अकॉर्डिंग इन दोनों टीमों ने कैसा परफॉर्मेंस किया है। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं पॉइंट्स टेबल पर इन दोनों टीमों की अपनी अपनी लीग पर। तो एक बार नज़र डालेंगे पॉइंट्स टेबल। सबसे पहले हम बात करते हैं Johor Darul Ta'zim. इसमें तकजीम लिखा हुआ है लेकिन ये ताजीम है, ये टीम का नाम, तो आप यहाँ से मेंशन कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी। अब बात करते हैं Johor Darul Ta'zim, इसने अपने लीग में मलेशिया सुपर लीग में फर्स्ट पर फिनिश किया है। फिलहाल के टाइम पर तेरह मैच खेले इस टीम ने, जिनमें से नौ मैच तो इस टीम ने विन भी किए हैं और तीन मैच ड्रॉ और एक मैच लॉस भी किया है। अट्ठाईस गोल स्कोर किए हैं और छः गोल डिफेंस वाइज कंसीड। तो गाइस तेरह मैच में अट्ठाईस गोल स्कोर करना मतलब कि कम से कम प्रत्येक मैच में two point one गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है, मतलब एवरेज का कि इस टीम का अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस रहता है। लेकिन इसने तेरह मैच में छः ही गोल डिफेंस वाइज कंसीड किए, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में आप मान सकते हो जो इसका डिफेंस है प्रत्येक मैच में zero point three गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज ये टीम अपने लीग में कम से कम दो गोल पर मैच स्कोर करती है और डिफेंसिव वाइज गोल कंसीड नहीं करती, तभी तो इसको एफसी चैंपियनशिप यानी एशियन चैंपियनशिप लीग खेलने का मौका मिला है। तो अच्छी टीम है अपनी लीग की, लेकिन क्या नागोया ग्रम्पस के सामने ये अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएगी नहीं कर पाएगी वो देखने वाली बात रहेगी। तो अटैकिंग वाइज भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है इसने अपनी लीग में और डिफेंसिव वाइज भी काफ़ी बेहतरीन किया है। अब बात करते हैं यहाँ से कि जो सेकंड टीम गरम नागोया ग्रम्पस जो उसका अपनी लीग में पॉइंट्स टेबल है उसके बारे में एक बार नज़र डालेंगे। तो गाइस नागोया ग्रम्पस अपनी लीग में यहाँ से जापानीज लीग है जो उस पर सेकंड पर फिनिश किया है और इसने अभी तक 20 मैच खेले हैं इस लीग में, जिनमें से 11 मैच तो विन भी किए हैं, 4 मैच ड्रॉ भी खेले हैं और 5 मैच लॉस किए हैं। 22 गोल स्कोर किए हैं और 13 गोल इस टीम ने डिफेंस वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइस 20 मैच में 22 गोल स्कोर करना मतलब प्रत्येक मैच में कम से कम 2.2 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने 20 मैच में 13 गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 0.6 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज इस टीम ने अपने लीग में 2 गोल पर मैच स्कोर किया है और डिफेंसिव वाइज ये टीम देख सकते हो कि जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, एक बेहतर टीम के सामने ही दो मैच में एक गोल कंसीड करने का एवरेज निकल कर आता है। तो गाइस दोनों टीमों का अटैकिंग वाइज दो गोल पर मैच स्कोर है और डिफेंसिव वाइज भी काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा है दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल देखने के बाद। तो गाइस बात आती है कि किस टीम को हम अपनी dream11 team में एक फेवरेट टीम मान चले इन दोनों टीमों में। तो गाइस मैं फिलहाल के लिए यहाँ से नागोया ग्रम्पस को ही एक फेवरेट टीम मानते हुए चलता हूँ और इसी के फेवर में हम अपनी dream11 team बनाएंगे सात चार के कॉम्बिनेशन के अनुसार। अब बात करते हैं इन दोनों टीमों जो रिसेंट फॉर्म उसके बारे में। हेड टू हेड तो इन दोनों टीमों टीमों के बीच में अभी तक हुए नहीं, तो उनके बारे में तो नहीं करेंगे, तो सीधे बात करते हैं रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग क्या परफॉर्मेंस चल रहा है, तो एक बार नजर। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं Johor Darul Ta'zim, जो रिसेंटली छः मैच खेले हैं इसने अपने, जिनमें से चार मैच तो इसने अपने लीग में विन किए हैं और एक मैच ड्रॉ भी खेला और एक मैच लॉस भी किया। 1.7 गोल पर मैच स्कोर किया, 0.3 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। यही चीज़ तो होती है कि रिसेंट फॉर्म को देखना, क्योंकि पॉइंट्स टेबल पर तो 2.1 था, फिलहाल के टाइम पर 1.7, मतलब कि इसका जो अटैक है गिरावट आई है हल्की सी, लेकिन डिफेंसिव वाइज परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन रहा जितना आपको पॉइंट्स टेबल पर देखने को मिला, मतलब 0.3 फिलहाल के टाइम पर भी 0.3, तो डिफेंसिव वाइज काफ़ी अच्छा, अच्छा सुधार मान सकते हो। तो गाइज बात करें जो पिछला मैच मतलब जोहर दारुल उलूम अपना खेल कर आ रही है पोहा पेनांग के साथ अपनी ही लीग में, और उससे पिछले मुकाबला इसने वन जीरो से विन, फिर यहाँ से वन वन से ड्रॉ भी खेला, वन जीरो से लॉस किया और टू जीरो से विन और टू थ्री जीरो से विन। तो गाइज इसने चार मैच विन किए हैं आपके सामने और चार के चार मैच इसने अपनी लीग में क्लीन चिट के साथ विन किए, मतलब गोल डिफेंस कंसीड, मतलब अपने डिफेंस से इसने गोल कंसीड नहीं किया। और एक मैच में इस टीम ने वन जीरो से लॉस भी किया है और एक मैच इस टीम ने वन वन से ड्रॉ भी खेला है। तो यहाँ से पता चलता है कि इसका जो डिफेंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है अपनी लीग में, रिसेंटली भी अच्छा है। अटैकिंग वाइज मान सकते हो कि कभी कभी ये गोल नहीं भी कर पाती, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। अब बात करते हैं नागोया ग्रम्पस जो उसका रिसेंट फॉर्म उसके बारे में। तो गाइस नागोया ग्रम्पस ने रिसेंटली छः मैच खेले हैं इसने भी, जिनमें से दो मैच विन किए हैं और दो मैच ड्रॉ खेले हैं और दो ही मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। 1.3 गोल पर मैच स्कोर किया है और 0.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। अटैकिंग वाइज इस टीम का भी आप मान सकते हो कि अटैक में हल्का सा गिरावट आई है और डिफेंसिव वाइज भी इसका परफॉर्मेंस सही रहा है, क्योंकि 0.6 था पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग, फिलहाल के टाइम पर 0.5, मतलब इसने अपना डिफेंस में काफ़ी मजबूताई के साथ अच्छा परफॉर्मेंस किया है। अब बात करें जो पिछला मैच नागोया ग्रम्पस 5-0 से मैच को विन करके आ रही है, और उसी मुकाबले इसने उरावा रेड्स के सामने 0-0 से मैच को ड्रॉ खेला और फिर यहाँ से वेगालता संजय के सामने इसने 1-0 से लॉस किया। वेगालता संजय काफ़ी बेहतरीन अटैकिंग टीम है, उसके सामने तो लॉस बनता है, लेकिन उससे पिछले मुकाबले इसने फिर से यहाँ से 0-0 से मैच को ड्रॉ खेला और फिर इस टीम ने 3-0 से विन भी किया है सिमिजू के सामने और उससे पिछले मुकाबले काशिमा एंटलर्स के सामने 2-0 से लॉस किया। इस 2-0 के लॉस का कारण क्या था, क्योंकि इस टीम ने जब ये लॉस किया था ना तो दो गोल किए थे यहाँ से काशिमा एंटलर्स ने, लेकिन दो के दो गोल पेनल्टी मिले थे काशिमा एंटलर्स को। तो यहाँ से पता चलता है कि ये अपना डिफेंसिव वाइज तो वैसा अच्छा परफॉर्मेंस किया इस टीम ने, लेकिन बाई लक पेनल्टी में मिला तो पेनल्टी में तो यार हाई चांस रहते हैं कि गोल गोल ही होता है, मतलब चांस कम रहते हैं गोल कीपर सेव करे, लेकिन बहुत कम देखने को मिलता है। तो यहाँ से तो इसका जो परफॉर्मेंस है आप मान सकते हो फिर भी अच्छा है और यहाँ से ऐसा ही इसका अटैकिंग वाइज भी अच्छा परफॉर्मेंस और डिफेंसिव वाइज भी इस टीम ने गोल कंसीड नहीं किया। आप यहाँ से देख सकते हो कि दो मैच तो इस टीम ने 0-0 से मैच को ड्रॉ खेला है। तो गाइज बात करें इस मैच का स्कोर लाइन prediction क्या हो सकता है हमारी dream11 team बनाने के लिए। तो गाइज इन दोनों टीमों का पॉइंट्स टेबल देखने के बाद और इन दोनों टीमों का रिसेंट फॉर्म देखने के बाद यही चीज़ देखी हमने यहाँ से हेड टू हेड, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है नो डाटा, तो यहाँ से हेड टू हेड मिला नहीं। तो पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग तो दोनों टीमों का जो परफॉर्मेंस है प्रत्येक मैच में दो गोल पर मैच स्कोर करते हैं और दो गोल ही डिफेंसिव वाइज कंसीड करते हैं। रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग ये चीज़ देखने को मिली, एक गोल स्कोर करते हैं और एक ही गोल कंसीड करते हैं। लेकिन इन दोनों टीमों का जो डिफेंस है वो काफ़ी मजबूत है, जीरो पॉइंट मतलब जीरो पॉइंट थ्री और जीरो पॉइंट फाइव। तो पॉइंट्स टेबल का अकॉर्डिंग और इन दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग तो यही चीज़ देखने को मिला, डिफेंस अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो यहीं से ये चीज़ पता चलती है कि इस मैच में मतलब एक लो स्कोरिंग मैच हो सकता है, अटैकिंग वाइज नहीं हो पाएगा क्योंकि डिफेंस काफ़ी मजबूत है। तो इस मैच के स्कोर लाइन prediction मेरा होने वाला है यहाँ से नागोया ग्रम्पस वन गोल और वन गोल यहाँ से आपके देखने को मिल सकता है जोहर दारुल रोम। तो यहाँ से इसे का अकॉर्डिंग हम अपनी dream11 team बनाएंगे वन वन के prediction का अनुसार। लेकिन अगर लाइनअप में कोई चेंजिंग होगी तो prediction में हंड्रेड टेन परसेंट चेंजिंग होगी। ये फिलहाल फिलहाल के टाइम पर आप मान सकते हो कि इन इन दोनों टीमों के स्टेट्स के अनुसार मतलब रिकॉर्ड के अनुसार हमने prediction रखी है, लेकिन प्लेयर के वाइज कोई भी चेंजिंग हुई उसका अकॉर्डिंग जरूर हमारी prediction में चेंज होगी। क्यों भाई? क्योंकि लाइनअप में कई बार ऐसा होता है कि मतलब स्टार्टिंग लाइनअप में कुछ हल्के प्लेयर को स्टार्ट करा देते हैं, लेकिन बाद में बेंच प्लेयर को मतलब अच्छे प्लेयर को बेंच पर रख लेते हैं। तो इसलिए मेरा इस मैच स्कोर लाइन वन वन का है। मैं यहाँ से इस चीज़ को मानते चलता हूँ कि दोनों टीमों का जो डिफेंस अटैक है वो काफ़ी बेहतरीन है। तो मैच में अगर एक टीम आपने जीरो जीरो जरूर बनाना और कहीं ना कहीं आपको ना जीरो जीरो को भी देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं, उम्मीद तो यही जताई जा रही है कि यहाँ से नागोया ग्रम्पस इस मैच को इजीली विन करना चाहिए वन जीरो या टू जीरो के अकॉर्डिंग। लेकिन जोहर दारुल उलूम अपनी लीग की अच्छी टीम है, लेकिन मानता हूँ कि जापान लीग मतलब जापान में फुटबॉल अच्छा खेला जाता है, लेकिन जोहर दारुल उलूम जो तकजीम टीम है वो भी फिलहाल के टाइम पर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। तो रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग तो ये चीज़ देखनी चाहिए कि यहाँ से स्कोर दोनों तरफ से हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे। तो मुझे लग रहा है फिलहाल के टाइम पर दोनों टीमों से स्कोर होंगे, लेकिन लाइनअप आने के बाद क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की, इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पहले नजर डालेंगे जोहर दारुल तकजीम और यहाँ से नागोया ग्रम्पस के जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो सबसे पहले नजर डालते हैं जोहर के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन ही नहीं किया तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के सबसे ऊपर वाला कमेंट में आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा और लिंक के माध्यम से ही आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना। क्यों, फेक चैनल बहुत है, अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो नहीं हो पाएगा, हमारे चैनल नहीं हो पाएगा, लेकिन cricket pod बहुत हो जाएंगे। तो इसलिए आप उम्मीद है कि आप लिंक के जरिए आप Telegram Channel को ज्वाइन करेंगे। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे के प्लेयर वाइज कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पर नजर डालते हैं जोहर दारुल तकजीम के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस इस टीम की तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर फिलहाल के टाइम पर बेर्गसन, जिसने 10 गोल किए हैं और एक गोल तो इसने पेनल्टी में किया। तो यहाँ से पता चलता है कि इस टीम की तरफ से जो फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है बेर्जेसन है और ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। कहना का मतलब कि इस टीम की तरफ से सबसे बेस्ट प्लेयर यहाँ से ये है। वहीं पर बात करते हैं लिएंड्रो, जिसने 4 गोल किए हैं, लेकिन इसने 4 में से 3 गोल तो पेनल्टी में किए हैं। तो पता अब चलता है कि यहाँ से जो पेनल्टी टेकर है फर्स्ट चॉइस लिएंड्रो है और इसी ने पिछले मैच में पेनल्टी ली थी। मैंने पिछले मैच देखा, मतलब देखा तो नहीं था लेकिन रिकॉर्ड देखा था। तो यहाँ से पेनल्टी लिएंड्रो लेने वाला है। वहीं पर बात करते हैं आफिफ ऐमान, जिसने 2 गोल किए और यहाँ से बाकी सारे प्लेयर्स का आपके सामने ना रिकॉर्ड है, आप स्क्रीनशॉट ले लेना, सारे प्लेयर्स ने एक एक गोल कर रखा है। तो इंपॉर्टेंट रहेगा इन प्लेयर्स का आपके लिए स्क्रीनशॉट लेना। अब बात करते हैं इस टीम तरफ से असिस्ट नहीं मिलेंगे भाई, क्योंकि असिस्ट का कोई डाटा नहीं मेरे पास फिलहाल टाइम पर, लेकिन नागोया ग्रम्पस का जो प्लेयर्स हैं उनका बारे में आपके लिए असिस्ट भी दिखा देंगे और आपके लिए गोल भी। तो बात करते हैं नागोया ग्रम्पस के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस नागोया ग्रम्पस की टीम तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर फिलहाल के टाइम पर मैथियस है, जिसने 6 गोल किए हैं और पिछले सीजन भी इस टीम की तरफ से हाईएस्ट गोल टेकर थे 9 गोल करके। वहीं पर बात करते हैं शो इनागाकी, जिसने 4 गोल किए हैं और वहीं पर बात करते हैं यामाशाकी, जिसने 3 गोल किए हैं और यहाँ से आपके लिए देखने को मिलेंगे काकितानी, जिसने 2 गोल किए हैं। और बाकी का आपको हम सामने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड है, स्क्रीनशॉट ले लेना। इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ से मैथियस तो एक इंपॉर्टेंट रहेंगे रहेंगे और यहाँ से इनागाकी एक इंपॉर्टेंट रहेंगे और यामाशाकी भी आप पिक करके चल सकते हो, लेकिन मैं इन 3 में से किसी 2 को पिक करने वाला हूं, लेकिन क्या पता लाइनअप का अकॉर्डिंग दोनों में से कोई एक ही स्टार्ट करे या दो ही स्टार्ट करे, तो उस कंडीशन में फिलहाल के लिए यहाँ से या मतलब यामासाकी को पिक करके चला हूँ। अब बात करते हैं मीडा, शायद अगर स्टार्ट करे तो इंपॉर्टेंट प्लेयर काफ़ी बेहतरीन खेलता है और डिफेंसिव पॉइंट भी देता है बंदा, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और मारुयामा जिसने एक गोल किया तो इंपॉर्टेंट, और योशिडा, इन दो को भी पिक करके चलेंगे। अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरह से कौन से प्लेयर रहते हैं, तो एक बार नज़र डालेंगे। तो गाइज असिस्ट के मामले में यहाँ से यूकी सोमा जिसने दो असिस्ट निकाले और यहाँ से योशिडा जिसने दो असिस्ट, और योशिडा ने एक गोल भी किया। तो ये याद रहे कि इस टीम की तरफ से अगर आपको किसी को डिफेंडर को कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन देना तो चांस रहेंगे योशिडा का गोल प्लस असिस्ट में कंट्रीब्यूट करने का हाई, किसी डिफेंडर में से, मैंने नहीं बोला कि अटैकर में से नहीं, किसी डिफेंडर से अगर गोल असिस्ट आने के चांस रहेंगे तो योशिडा एक इंपॉर्टेंट रहेंगे। वहीं पर बात करते हैं सेकंड, थर्ड, फोर्थ सारे प्लेयर्स के बारे में आपके सामने रिकॉर्ड है, आप स्क्रीनशॉट ले लेना। ये सारे प्लेयर्स वह हैं जिनका असिस्ट हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट फिर यहाँ से योकी सोमा और यहाँ से मैथियस और योशिडा और आपके लिए यहाँ से मीडा अगर स्टार्ट करेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड है, स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन prediction हमारा रहा है वन वन ड्रॉ। तो वन वन पर ड्रॉ का अकॉर्डिंग जो इस मैच में स्मॉल लीग टीम है ड्रीम इलेवन पर, तो वो बनाने वाले हैं हम ड्रीम इलेवन की टीम। नहीं तो आप अपने Telegram Channel पर सर्च भी कर सकते हो at the rate cricket pod. जैसे आप at the rate cricket pod search करोगे ना, हमारा जो चैनल है उसमें छिहत्तर सौ प्लस का सब्सक्राइबर है। बाकी यहाँ पर साढ़े तीन हज़ार ये अपना नहीं है, जहाँ साढ़े नौ हज़ार ये अपना नहीं है। इसलिए तो मैंने आपसे बोला कि वीडियो को लिंक और सबसे ऊपर वाले कॉमेंट से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। और याद रहे अगर लिंक काम नहीं करता तो चैनल पर मतलब टेलीग्राम पर सर्च करना at the rate cricket pod, तो आपको यहाँ पर ना बहुत सारे ऑप्शन भी देखने को मिलेंगे, लेकिन हमारा जो एक्चुअल है at the rate cricket pod है उसका आगे पीछे कुछ नहीं है, तो उसी को सर्च करना और जो इस सर्च में आए उसी को ज्वाइन करना। अब बात करते हैं जो हमारे चैनल की जो प्रत्येक पोस्ट रहती है उसमें कम से कम आपको वन थाउजेंड प्लस के व्यूज़ देखने को मिलेंगे। फिलहाल के टाइम पर अपडेट नहीं हुआ, हाँ हो गया, तो यहाँ पर आपको कम से कम प्रत्येक पोस्ट पर वन थाउजेंड प्लस के व्यूज देखने को मिलेंगे और इसी Telegram Channel को आपको ज्वाइन करना। और यहाँ पर हम आपके लिए small league to team confirm देते ही देते हैं, प्लस फिलहाल के टाइम पे तो आजकल ग्रैंड लीग की बीस टीम भी कन्फर्म मिल रही हैं, तो आप ज्वाइन भी कर सकते हो अगर आपको लगे कि हम कुछ अच्छा कर सकते हैं तो उस कंडीशन में। लेकिन उम्मीद जताई जा सकती है कि हम ग्रैंड लीग विन कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि कल भी एक एमपीएल में एक मेंबर्स ने बीस ग्रैंड लीग में से ट्वेल्व रैंक लाए थे, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे, उसका भी रिप्लाई बहुत अच्छा आया था। लेकिन बाकी यहाँ पर सारे मेंबर्स देख सकते हो बत्तीस तैंतीस रैंक है, अच्छी रैंक आती है। और ग्रैंड लीग की जो जितनी भी टीम है ना, एक बात याद दिला दूँ, जो हमारे नए मेंबर नहीं मेंबर मेंबर्स जो कंप्लीट वीडियो को देख रहे हैं, तो ग्रैंड लीग की जो टीम होती है बीस टीम देते हैं हम, तो मुझे इतना उम्मीद रहता है, हर बार होता है एक दो एक दो बार फ्लॉप हुई टीम, वरना बीस टीम में से तो कम से कम आपके लिए सोलह टीम तो विनिंग जोन में एलवाइज रहती हैं। और एक दो टीम तो ऐसी रहती हैं कि जो सारा जो बीस टीम का पैसा रहता है एक दो ही ले आती हैं। तो इसलिए आपसे उम्मीद है कि अगर आपके पास मतलब वैलेट में अमाउंट है, अगर आपको लगे कि नहीं भाई अपने पास तो है वैलेट से स्मॉल लीग से भी बाहर तो लगाना। और हल जो लो इन्वेस्टर हैं उनसे तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप मत ज्वाइन करा करो, अगर एक मैच में लॉस होगा ना तो सारा गया आपका, तो फिर तो इसलिए सोच समझ के ज्वाइन करना। अब बात करते हैं इस मैच में स्कोर लाइन prediction अपना रखा है वन वन ड्रॉ। तो वन वन ड्रॉ का अकॉर्डिंग इस मैच में क्या रहने वाली जो हमारी स्मॉल लीग टीम है ड्रीम इलेवन पर, तो एक बार नजर डालेंगे। गाइस फिलहाल के लिए ये टीम जिसमें कैप्टन मैथियस को रखा है और वाइस कैप्टन हमने यहाँ से बर्जसन को रख के चले हैं फिलहाल टीम। क्यों? क्योंकि दोनों टीम की तरफ से अपनी टीम की तरफ से हाईएस्ट गोल टेक रहे हैं, तो उम्मीद जता सकते हैं कि इस मैच में इन प्लेयर्स का रिकॉर्ड मतलब गोल आ सकता है, तो उसी का अकॉर्डिंग हमने कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन दिया। लेकिन जो फाइनल लाइनअप आएगी इन प्लेयर की पोजीशन को वाइज, उसका अकॉर्डिंग ये पता चल जाएगा कि गोल करने का किसका हाई चांस है, तो उसी को मैं अपनी टीम में final captain plus vice captain भी दूंगा। और जो टीम रहेगी फाइनल वो आपको प्लेयर की पोजिशन वाइज मिलेगी ड्रीम इलेवन पर, मतलब हमारे Telegram Channel पर फाइनल लाइनअप आने के बाद। Thank you very much. अगर आपने वीडियो कंप्लीट देखा और आपको वीडियो बिल्कुल पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, अगर नहीं आई तो डिसलाइक का ऑप्शन भी वो भी दबा देना। अगर आप मतलब वास्तव में पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना और वीडियो को लाइक भी करना। एक बात याद रहे, अगर आपने अभी तक बेल आइकन नहीं दबाई तो उसको भी दबाना है ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए हमारी नेक्स्ट वीडियो का। आज थोड़ा सा मतलब एक्स्ट्रा किया है वीडियो में, तो होप्स आपको पसंद आया होगा, अगर नहीं आई तो डिसलाइक करना।